अगर आपने अब तक मेरे यूटीब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिये वेए रिटलर के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर लीजिए आज का ये वीडियो मैंने परस्टनली विजिट किया था हकीम भई के पास वहाँ पे शूट किया है आज के इस वीडियो में हकीम भई अपनी देशी गोड दिखा रहे हैं जो के तीन किट्स के साथ है तो चलिए आज का ये वीडियो शुरू करते है हलो फ्रेंट्स वल्कम बैक आज मैं आया हूँ हकीम भई के पास मैं कोशिश करूँगा माशालला दाने बाने की काफी अच्छी आ रही है हाइट लेंद की अच्छी बक्री है दूद वाली बक्री है फ्रेंट्स तीन बच्चों को आराम से दूद पिला रही है ये वो बक्री है ब्रॉन एंड ब्लैक कलर के कॉंबिनेशन में आ रही है देख सकते हैं ज्यादा एज की भी नहीं है इसके साथ ये बच्चे आ रहे हैं फ्रेंट्स जो वाइट एंड ब्रॉन कलर के कॉंबिनेशन में है नर है ब्रॉन कलर के जिस पे black spots आ रहे हैं ये पार्ट आ रही है और ये ये तीसरा है ये भी नर्वच्छा है friends असलाम अलेकुम हकीम बई वालेकुम असलाम तो हकीम बई क्या जाएगी ये बच्छों की ये सब्वा मेने के है बई सब्वा मेने के एक मेने से ज्यादा के बच्चे है ये तो इस बकरी और इन तीन किट्स के साथ आपका आज़किंग प्राइस कितना है किम बई वही से कॉंटाइक कीजिए इनकी प्लेस पर परसनली विजिट कीजिए सामने से इन माबच्चों को देखिए अगर पसंद आए तो ज़रूर बाई कीजिए अगर आपने अब तक मेरे यूटिब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दियोए रेट कलर के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर लीजिए एक और मेल है फ्रेंट्स यह तीसरी फीमेल आ रही है इन सब के लिए मा और तीन बच्चों के लिए हकीम भई का आस्किंग प्राइज है तो आप में से जो कोई भी इंट्रेस्टेट है एक बार परसनली हकीम भई की प्लेस पर विजिट कीजिए सामने से इस गोट को देख अगर पसंद आए तभी भाई कीजिए तो हकीम भई इसे चलने में तकलिफ हो रही है खुरों का प्राबलम है खुरा बढ़के नहीं कटा है आप देख सकते हैं खुर इसके बढ़ चुके हैं बात बतानी जरूरी है चलने फिनने के इसाब से देख लीजिए सामने से खुर बाई